Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में आपके साथ different French braid hair style की वीडियो शेयर करूंगी। आज की वीडियो में मैं आपको डिफरेंट डिफरेंट तरीक़ों से फ्रेंच ब्रेड बनाकर दिखाऊंगी, काफ़ी आसान तरीक़ों से। तो गाइज़, अगर आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को कर दें सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज़, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़, फ्रेंच ब्रेड बनाने के लिए सबसे पहले तो आपके बाल बिल्कुल नीट एंड क्लीन होने चाहिए, ऑयल फ्री होने चाहिए। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं मैंने सेंटर पार्टीशन किया है। सेंटर पार्टीशन आपको कर लेना है। मैं डिफरेंट तरीक़ों से आपको फ्रेंच ब्रेड बनाना सिखाऊंगी। बहुत ही आसान तरीक़ों से आप फ्रेंच ब्रेड बना सकते हैं। किसी भी हेयर एसेसरी का यूज़ करके इसे और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से मतलब पार्टी वेयर हेयर स्टाइल आप इसे बना सकते हैं। या फिर अगर आपको सिंपल कॉलेज या ऑफिस जाना है तो सिंपल इसे एज इट इज़ छोड़कर भी जैसे फ्रेंच ब्रेड सिंपल तरीके से बनाकर भी आप रख सकते हैं। और अगर आपको किसी पार्टी फंक्शन में जाना है, किसी पार्टी में, किसी भी बर्थडे में जाना है तो आप इसे किसी भी हेयर एसेसरी से डेकोरेट कर सकते हैं। तो गाइस, सबसे पहले आप देख सकते हैं कि मैंने सेंटर पार्टीशन किया और इस तरह से सेक्शन बाय सेक्शन लेयर्स लेकर मैं फ्रेंच ब्रेड बना रही हूँ। और आप देख सकते हैं कितनी नीट एंड क्लीन ये ब्रेड बन रही है। इस तरह से आप साइड से फ्लिक्स भी निकाल सकते हैं। आप चाहे तो बाद में सारे बालों की पॉनीटेल कर लें या फिर ब्रेड बना लें या फिर बालों को ओपन छोड़ लें, कोई भी जैसे आपको अच्छा लगता है वैसे आप इसे छोड़ सकते हैं। तो देखिए कितनी आसान है ये वाली ब्रेड बनानी और इतनी ज़्यादा अच्छी इसकी लुक आती है। तो साइड में मैं इसे टिक टैक पिन की हेल्प से सिक्योर कर रही हूँ। आप चाहे तो दोनों साइड से ब्रेड बनाकर ना पॉनीटेल भी कर सकते हैं रबड़ बैंड का यूज़ करके, बट मैंने यहाँ पर टिक टैक पिन लगाई है और बाकी के बालों को मैंने ओपन छोड़ दिया है। तो गाइस, सेकंड हेयर स्टाइल में मैं फ्रंट साइड फ्रेंच ब्रेड बना रही हूँ। पूरे बालों की फ्रंट फ्रेंच ब्रेड बनाई है मैंने। फर्स्ट वाले में मैंने साइड पार्टीशन किया था, इसमें मैंने बिल्कुल सीधी फ्रेंच ब्रेड बनाई है। इसका भी तरीका वैसे ही है, सेक्शन बाय सेक्शन दोनों साइड से आपको लेयर्स लेते जाना है। ये भी फ्रेंच ब्रेड बनानी बहुत ही ज़्यादा इजी है और इसकी भी लुक बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है। किसी भी आ, मतलब हेयर एसेसरी से जो छोटे छोटे फ्लावर्स होते हैं उससे आप इसे बड़ी अच्छी तरह से डेकोरेट कर सकते हैं और किसी भी फंक्शन में ये वाला हेयर स्टाइल कैरी कर सकते हैं। Indian and Indian and western दोनों आउटफिट के साथ ये वाला हेयर स्टाइल बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, लुक बहुत अच्छी आती है। अगर आपके बाल लंबे हैं तब भी आप ये वाला हेयर स्टाइल कैरी कर सकते हैं और अगर आपके बाल छोटे हैं ना तब भी आप ये वाला हेयर स्टाइल कैरी कर सकते हैं। इसकी लुक बहुत ही ज़्यादा अच्छी आएगी। तो देखिए ये वाली ब्रेड बनानी भी कितनी ज़्यादा इजी है। ये सारी ब्रेड्स बनाने में आपको जस्ट दो से तीन मिनट ही लगेंगे अगर आपके बाल लंबे हैं तब भी।
तो देखिए ये वाली ब्रेड बनानी भी कितनी ज़्यादा easy है। लेयर्स बस आपको लेते जाना है और ब्रेड बना देनी है। और इसकी भी लुक आप देख सकते हैं कितनी अच्छी आई है। मैंने इसमें किसी भी एसेसरी का यूज़ नहीं किया। ब्रेड बनाकर लास्ट में मैंने रबड़ बैंड डाल दिया है। तो नेक्स्ट french ब्रेड के लिए आप देख सकते हैं मैंने फ्रंट के बाल लिए हैं। दोनों साइड से मैंने बराबर के बाल लिए हैं। बिल्कुल फ्रंट से मैंने बाल लिए हैं, आप देख सकते हैं। और जो बाकी के बाल हैं ना, उसमें आप रबड़ बैंड डाल दीजिए ताकि ये वाले बाल आपको बिल्कुल भी डिस्टर्ब ना करें। और जो फ्रंट के बाल हैं, उस पर अब हमें french ब्रेड बनानी है। ये वाली ब्रेड भी बड़ी अच्छी लगती है, आजकल तो बहुत ट्रेंड में है ये वाला हेयर स्टाइल। आप चाहे तो ये वाली ब्रेड बनाकर ना बाकी के बाल सारे ओपन छोड़ दें या फिर आप मतलब एक जूड़ा भी बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा सुंदर ये वाला हेयर स्टाइल लगता है। वेस्टर्न आउटफिट के साथ भी ये वाला हेयर स्टाइल बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और इसकी लुक बड़ी अच्छी आती है। इसे करना भी बहुत ज़्यादा easy है। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से मैं ये वाली ब्रेड बना रही हूँ। दोनों साइड से आपको बराबर लेयर लेनी है बालों की। सेक्शन बाय सेक्शन आपको ये वाला हेयर स्टाइल करते जाना है। ये वाले हेयर स्टाइल में तो जस्ट एक मिनट ही लगता है, एक मिनट में आप ये वाला हेयर स्टाइल बना सकते हैं। अगर आपने कोई भी वेस्टर्न आउटफिट पहना है तो उसके साथ भी आप ये वाला हेयर स्टाइल कर सकते हैं। आप चाहे तो किसी की हेल्प ले सकते हैं जिसे french ब्रेड बनानी आती है, उससे ये वाला हेयर स्टाइल करवा लीजिए और बाकी के बालों को ना ओपन छोड़ लीजिए या साइड में आप एक टिक टैक पिन का यूज़ कर सकते हैं। आजकल तो बहुत सुंदर सुंदर टिक टैक पिन मार्केट में आई हुई हैं। तो देखिए अब मैंने ये Simple टिक टैक पिन से इसे सिक्योर कर दिया और बाकी के बालों को मैंने ओपन छोड़ा है। अगर आपके बाल छोटे हैं तब भी आप इस हेयर स्टाइल को बना सकते हैं, किसी की हेल्प ले सकते हैं इस हेयर स्टाइल को बनाने के लिए। तो देखिए नेक्स्ट हेयर स्टाइल के लिए मैं सबसे पहले तो सेंटर पार्टीशन कर रही हूँ। दोनों साइड मुझे french ब्रेड बनानी है। ये भी हेयर स्टाइल बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। जितने भी तरीक़ों से मैंने french ब्रेड बनाई है, आपने देखा है कि सभी में हमें एक तरह से ही french ब्रेड बनानी है। बस किसी में हमें सेंटर पार्टीशन करना है, किसी में हमें साइड पार्टीशन करना है, किसी में हमें फ्रंट साइड ब्रेड बनानी है और सबकी लुक बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है। सारे हेयर स्टाइल करने बहुत ही ज़्यादा easy हैं। तो इस हेयर स्टाइल में आप देख सकते हैं मैंने सेंटर पार्टीशन किया है। सेंटर पार्टीशन करके आपको दोनों साइड से लेयर्स लेते जाना है और ब्रेड बनानी है। दोनों साइड से ब्रेड को जोड़कर आप टिक टैक पिन से सिक्योर कर लीजिए और बाद में पॉनीटेल बना लीजिए या ब्रेड बना लीजिए। ये वाला हेयर स्टाइल भी बहुत अच्छा लगता है। अगर आप कॉलेज going girls है तब भी आप ये वाला हेयर स्टाइल कर सकते हैं। तो गाइज़ आपको मेरे ये वाले सारे हेयर स्टाइल कैसे लगे, आपको ये वाली वीडियो मेरी हेल्पफुल लगी, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको सबसे ज़्यादा सुंदर कौन सा हेयर स्टाइल लगा और सबसे ज़्यादा easy आपको कौन सा हेयर स्टाइल लगा। होप गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो चलिए गाइज़ अब मैं मिलूँगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye.